Hello everyone, welcome to learn with mister apple. और आज हम पढ़ करेंगे वो क्लास फोर्थ के यूनिट सिक्स का चैप्टर टू के क्वेश्चन आंसर्स एंड exercises. हमने इसकी एक्सप्लेनेशन अपनी पिछली वीडियो में कर दी है। अगर आपको वीडियो देखनी है तो नीचे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। और आज हम इसके क्वेश्चन आंसर्स एंड एक्सरसाइज करेंगे, तो चलिए करते हैं। ओके, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, who came to Akbar's court? Akbar के को, दरबार में, कोर्ट में कौन आया था? तो वहाँ आया था एक पंडित, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा a learned pandit came to Akbar's court. फिर सेकंड है, what did he claim to know? उसने मतलब उसको कौन सी चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छे से आती थी? तो उसको बहुत सारी, मतलब सारी भी नहीं, बहुत सारी लैंग्वेजेस वो बोल सकता था। तो इसका आंसर हो जाएगा he claim to know many different languages. Okay, फिर क्वेश्चन थर्ड है, how did he challenge everybody? उसने सबको कैसा चैलेंज दिया? तो उसने क्या बोला था कि मेरी मातृभाषा को ढूंढ के बताओ। तो इसका आंसर हो जाएगा he challenge everybody to find out his mother tongue. Okay, उसके बाद है let's talk, what is your mother tongue? Okay, तो इसमें आपको अपनी मदर टंग बतानी है, आपकी मातृभाषा क्या है। तो इसका आंसर हो जाएगा my mother tongue is Hindi, क्योंकि इंडियंस की सब हिंदी ही भाषा है। भारत में जितने भी लोग रहते हैं सबकी हिंदी ही भाषा है, पर कुछ स्टेट्स में, हाँ कुछ स्टेट्स में, पर कहीं जैसे इंडिया के उड़ीसा स्टेट में उड़िया बोली जाती है, कर्नाटका में मलयालम, है ना, ऐसी अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग भाषाएं बोली जाती है, पर कुछ स्टेट्स में हिंदी बोली जाती है, जैसे महाराष्ट्र में मराठी। तो हमारी मातृभाषा हिंदी है, इसलिए मैंने यहाँ पर हिंदी लिखा है। ओके, अब हम वापस चलते हैं। Let's listen. Listen to your favourite advertisement on the radio और TV, repeat it with stress on the word, act, draw and write the advertisement. Okay, तो एडवर्टाइजमेंट क्या होता है? एडवर्टाइजमेंट होता है एक एड। ओके, तो आपको अपना फेवरेट ऐड के ऊपर लिखना है, या तो उस पर एक्ट करना है, या तो कुछ ड्रॉ करना है उस पर। ओके, फिर है say aloud, ask, bask, mask, task, फिर स्कॉलर, स्कूल, स्कैन और स्किम। ओके, फिर वी से हम बोलते हैं I learned, I learned my lesson. ये आई लर्नड माय लेसन क्या हुआ? एक्शन वर्ड। मैंने अपना वो जो चैप्टर वगैरह जो भी लेसन है वो याद कर लिया। ओके, बट मतलब लेकिन आ, ये होता है I a learned pandit came to the court. तो ऐसा होता है ना, जैसे हम बोलते हैं अ लर्नड पंडित, लर्नड है ना, तो ये लर्नड नहीं होता, ये लर्नड होता ही नहीं है, ये होता है learned. Learned pandit came to home, ये क्या हुआ? डिस्क्राइबिंग वर्ड। और डिस्क्राइबिंग वर्ड इसका क्या हुआ? पंडित के लिए डिस्क्राइबिंग वर्ड हुआ है लर्नड। ओके ओके फिर नेक्स्ट है tick the words which end with the sound ed, say each word aloud. Okay, तो अभी आपको उन वर्ड्स पे टिक करना है जो एड, जिनमें लास्ट में एड की साउंड आ रही है। तो एक्सेप्टेड में आ रही है, आंसर्ड में नहीं आ रही, इरिटेटेड में आ रही है, फेल्ड में नहीं आ रही, और कंप्लीटेड में आ रही है, चैलेंज्ड में नहीं आ रही, क्राइड में आ रही है, और फिर सरप्राइज्ड में नहीं आ रही, फिर फाइंड में भी नहीं आ रही, फिर लिक्ड में भी नहीं आ रही, फिर सेलिब्रेटेड में आ रही है, फिर फ्राइड में भी नहीं आ रही। ओके, ये आंसर्ड में आ रही है, फेल्ड में, सरप्राइज्ड, फ्राइड और चैलेंज्ड, इनमें आ रही है। ओके, एड की साउंड। फिर है word building, make a class dictionary with word from the story, try to find suitable word for them in your mother tongue, say these words aloud, then make sentences with those words in your class dictionary. Okay, तो अभी ये जो पोएम में से आपको ना एक क्लास डिक्शनरी बनानी है और उनका आपको ना अपनी मातृभाषा में मदर टंग, मतलब अपनी मदर टंग में उनका मीनिंग ढूंढना है। ओके, और आपको अपनी क्लास में वो डिस्कस क्या कहते हैं, then make sentences with those word in your class dictionary. आपको उनके सेंटेंसेस बनाने हैं, uh, जो आपने बनाई है ना क्लास डिक्शनरी, तो उन वर्ड्स के आपको सेंटेंसेस भी बनाने हैं, जैसे यहाँ पर है देखो। ओके, आप इधर बना सकते हो वैसे। फिर है write all the word that show you are happy. आपको अब आ, ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो, जो आपको जैसे, आ, जैसे आप कभी बोलते हैं ना ये हुर्रे वाह हा, तो जब आप खुश होते हो तब आप कैसे कैसे साउंड्स कर निकालते हो, तो वो आपको लिखना है। यहाँ पर हमें एग्जांपल दिया गया है हुर्रे हा हा। ओके, तो एक तो हो गया ये और एक यिप्पी है ना। ओके, और हो गया एक हो सकता है याहू है ना, एक हो सकता है याहू। आप अपने आप से भी खुद खुद कर सकते हो कोई।
फिर टेक द राइट आंसर, आपको अब इसमें राइट आंसर टिक करना है। I visited the court of, court of Akbar. Okay, तो अभी आपको uh, यहाँ पर है ना हमें uh, बताया गया कि मैं अकबर के दरबार में गया था। अब हमें, हमें इसका मीनिंग बताना है। यू ऑलवेज लिव देयर, आप उधर हमेशा के लिए रहने तो नहीं जा गए होगे, है ना। You came there for a short time, आप उसे आप उधर थोड़ी देर के लिए, थोड़े टाइम के लिए गए होगे। यू वर बॉर्न देयर, आप उधर पैदा हुए होगे। तो यहाँ पर आई विजिटेड, मैं गया ना, तो हम अब पूरे मतलब उधर ही थोड़ी ना रहेंगे। तो इसका हो जाएगा you came to a short time, हम कुछ दिन के लिए रहेंगे ना। फिर है to imitate someone means to. Okay, तो इमिटेट समवन, किसी को इमिटेट करना मतलब जैसे आ, उसकी नकल उतारना, तो उसका क्या होगा मीनिंग, क्या होगा उसका? कॉपी समवन, किसी को कॉपी करना, या चिढ़ाना, टीज समवन, या मेक समवन एंग्री, या किसी को गुस्सा दिलाना। तो इसका हो जाएगा कॉपी समवन, किसी की नकल करना। ओके, फिर है look and fill in the column one has been done for you. Okay, तो हमें यहाँ पर ध्यान से देखना है और ये भरने हैं बॉक्सेस जो भी हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक एग्जांपल दिया है, क्वाइट का हो गया क्वाइटली, तो फ्लू फ्लुएंट का क्या होगा फ्लुएंटली, टी एल वाई जोड़ दो बस इसमें। एंग्री का क्या होगा, एंग्री की थोड़ी अलग स्पेलिंग होती है, एंग्री की होती है angrily, okay, I L Y, okay. फिर सैड के, सैड का होता है, सैड में भी एल वाई जोड़ दो। और फिर फ्रेजली ये जो फाइल फाइल्स है इसमें भी एल वाई जोड़ दो। फिर जेंटल, जेंटल में G E N T L Y, E नहीं आएगा इसका, ये जो ई है ये नहीं आएगा, आएगा। ओके, फिर है the words in the column A with the words in column B. Okay, तो हमें यहाँ पर मैच करना है, तो किसका किससे रिलेशन होता है हमें उसका मैच करना है। तो किंग का किससे रिलेशन होता है, किंग का रिलेशन होता है कोर्टियर से, दरबारी से। टीचर का रिलेशन होता है स्टूडेंट से। डॉक्टर का रिलेशन होता है पेशेंट, पेशेंट से। ओके, बस ड्राइवर का होता है पैसेंजर से। लॉयर का होता है क्लाइंट से। मदर का होता है चिल्ड्रन से। Okay, then play this game with a friend, pick up what you want from, uh, from any bucket, add a or an before it. Now say the, the sentences below using the, uh, these things. Okay, तो अभी आपको ना जैसे आ, ये होता है ना, जैसे आ, क्या कहते हैं, आपको ना अपने फ्रेंड्स के साथ एक गेम खेलना है। अपने फ्रेंड्स को ना ये बोलो कि एक वो उठाए, मतलब मतलब आप उठाओ कोई भी इन बास्केट्स में से जो भी हैं, जो ये जो लिखे हुए हैं इनमें से कोई एक नाम उठाओ, उसके आगे आ और एन लगाओ। ओके ओके तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ बता देता हूँ कि किसमें ए लगेगा और किसमें एन लगेगा। तो सबसे पहले तो एक बात है कि जिसमें वॉवल्स होते हैं ना, कौन कौन से होते हैं vowel? Five, A E I O U. तो जिनके, जिन वर्ड्स के फर्स्ट लेटर में वॉवल होता है तो उनमें एन लगता है, उन पे एन लगता है। ओके, तो आ रग का आर है, पी का पिलो है, बेडशीट का बी है, तो इसमें सब में लगेगा ए। ओके, फिर अलार्म क्लॉक, अलार्म क्लॉक में ए है जो कि एक वॉवल है, इसमें लगेगा एन। ओके, फिर वॉल क्लॉक में ए लगेगा, रिस्ट वॉच में भी ए लगेगा, apple में एन लगेगा, ऑरेंज में एन लगेगा, पर बनाना में ए लगेगा, आइसक्रीम में भी एन लगेगा। ओ सॉरी, हाँ यस यस यस। फिर बो में, बो में ए लगेगा, फिर एरो में एन लगेगा, फिर बॉल में, बॉल में भी ए लगेगा, बैट में भी ए लगेगा, डॉल में भी ए लगेगा, वेस्ट कोट में भी ए ही लगेगा, लॉन्ग कोट में भी ए ही लगेगा, रेन कोट में भी ए लगेगा, बट जो ये अम्ब्रेला है इसमें एन लगेगा। ओके, देन उसके बाद ओके, अब यहाँ पर ये कुछ बातें, बच्चे बातें कर रहे हैं। हमें इन ये जो बास्केट थी है ना, इनमें से कुछ वर्ड्स उठा के उधर लिखने हैं। तो कैन, पहले तो नीना बोलती है can I have a alarm clock please. या तो आप उधर से कुछ भी लिख सकते हो, क्या मैं अलार्म क्लॉक ले, ले सकती हूँ, क्लॉक। ओके, फिर राहुल बोलता है यस here you are. फिर जीविका बोलती है can I have a, okay तो इसमें हम कर देते हैं ball, can I have a ball too. तो फिर ये निखिल से कहती है, निखिल बोलता है no sorry you can't have that. Make more sentences using words from the basket. अब आपको ऐसे ही कुछ सेंटेंसेस बनाने हैं इन बास्केट्स में से ढूंढ के। ओके, फिर let's share how did Birbal find out about the pandit's mother tongue. Okay, तो यहाँ पर हमें उससे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो उसने जो बीरबल था उसने पंडित की मदर टंग कैसे ढूंढी थी? उसने ऐसे ढूंढी थी ना, जैसे वो रात को पंडित के कमरे में गया था और फिर कुछ उसके हल्के से कान में बोला और गुदगुदी की उसे, है ना? फिर उसे वो डर गया पंडित और चिल्लाने लगा अपनी मदर टंग में। Act this out with your friends and make it into a class play. Okay तो अभी आपको ये जो पंडित जो भी हुआ था ये हमारी स्टोरी में, इसको आप प्ले बनाना है आपको ये। ओके, फिर the sorry the truth balloon. Okay, तो फिर है सब sorry suppose you are going on a camping holiday, what are the four most important thing you will carry with you? Choose from the tags attached on the hot air balloon. Okay, तो यहाँ पर हॉट एयर बलून पे कुछ ये टैग्स लगे हुए हैं। आ, सोचो अगर आप किसी कैंपिंग में जा रहे हो, हैं कैंपिंग में जा रहे हो तो आप क्या-क्या चीज़ें लेके जाओगे जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो। ओके, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो, सिर्फ आपको चार वही चीज़ें लेके जानी है। तो आप क्या-क्या लेके जाओगे? आप ले जाओगे फूड पैकेट, वाटर बॉटल, खाने पीने की चीज़ें, और फिर फर्स्ट एड किट अगर आपको चोट लग गई तो, और एक थोड़ा सा मनी भी ले जा सकते हो आप। ओके ओके फिर है मनी आप तभी ले जाना अगर आप कहीं किसी पेरेंट्स के साथ जा रहे हो। वैसे तो पेरेंट्स के साथ ही जा रहे होगे, नहीं तो आप ये फुटबॉल ले जा सकते हो, या फिर आपको जो लगे कि ये मेन चीज़ है तो मैं ये आप ले, वो चीज़ ले जा सकते हो। आप यहाँ, आपको यहाँ पर लिखना है। ओके, फिर है fun time crossword fun. India is a country of many languages. Let's see if you know what the people of the states in the, this crossword puzzle speak. The clues are given below. The first letter of each answer has been filled in for you. Okay, तो ये है क्रॉसवर्ड के आंसर्स। तो आ, ये हमें बता रखे हैं जो भी उसमें थे ना, क्या कहते हैं क्लूज़ में, लैंग्वेजेस जो क्लूज़ दिए गए थे लैंग्वेजेस के, उनका हमने यहाँ पर कर लिया है। ओके, देन यहाँ से हम अब वापस चलते हैं। ये सॉल्यूशन है क्रॉसवर्ड के, आप यहाँ पर लिख सकते हो ये चीज़ आपकी बुक में। ओके, तो अब यहाँ से वापस चलते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने अभी आपको बताया वो यहाँ पर आप फिल कर सकते हो। ओके, उसके बाद है ओके, तो यहाँ पर हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। इसके हमने एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर्स, exercises सब कंप्लीट कर लिए हैं। तो अगर आपको थोड़ा भी समझ में आया हो, पसंद आया हो, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब तीनों कर देना। Thanks for watching.